नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना की अधिसूचना जारी, जानिए कैसे मिलेगा लाभ। सीएम नीतीश की अचानक से बिगड़ी तबीयत, टनल से निकले मजदूरों को अपने खर्च पर Bihar लाएगी नीतीश सरकार। Lalu Yadav ने इंडिया गठबंधन की जीत को लेकर किया दावा। वर्ल्ड कप 2023 फाइनल में नहीं खिलाए जाने पर रविचंद्रन अश्विन का खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना की अधिसूचना जारी, जानिए कैसे मिलेगा लाभ। Bihar सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना की अधिसूचना जारी कर दी गई है। बता दें कि इस योजना के तहत चयनित लाभार्थियों को पाँच लाख रुपए का अनुदान दिया जाता है। मालूम हो कि इस योजना के तहत मैट्रिक के अंक के आधार पर लाभुकों की प्रखंडवार वरीयता सूची तैयार की जाएगी और अगर समान अंक होता है तो उस दौरान अधिक उम्र वाले व्यक्ति को वरीयता दी जाएगी। इसको लेकर परिवहन विभाग के द्वारा एक गाइडलाइन भी जारी किया गया है। वहीं इस योजना के तहत सभी प्रखंडों को बस सेवा के माध्यम से जिला मुख्यालय से जोड़ना है। जारी की गई अधिसूचना के अनुसार इस योजना का संचालन वर्ष 2025-26 तक किया जाएगा और इस योजना का लाभ प्रत्येक प्रखंड के सात लोगों को दिया जाएगा। इसके अलावा जिस प्रखंड में अनुसूचित जनजाति की संख्या एक हजार से अधिक होगी, उस प्रखंड में एक अतिरिक्त अनुसूचित जनजाति के कोटि के व्यक्ति को भी इस योजना का लाभ दिया जाएगा। Bihar के लाल ने National Boxing Championship में किया कमाल। 25 नवंबर से मेघालय के शिलोंग में आयोजित सीनियर National Boxing प्रतियोगिता में Bihar के लाल रौनक मिश्रा के द्वारा 75 किलोग्राम वजन वर्ग के सेमीफाइनल में पहुंचकर अपना पदक पक्का कर लिया गया है। बता दें कि रौनक मिश्रा के द्वारा क्वार्टर फाइनल में महाराष्ट्र के कुणाल घोरपड़े को चार एक से पराजित कर अपना पदक पक्का किया गया। मालूम हो कि रौनक मिश्रा Bihar के दरभंगा जिले के रहने वाले हैं। वहीं इस बात की जानकारी बॉक्सिंग एसोसिएशन ऑफ Bihar के सचिव राजीव कुमार सिंह के द्वारा दी गई है। बता दें कि रौनक मिश्रा के इस उपलब्धि पर Bihar सरकार के कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री जितेंद्र कुमार राय, Bihar ओलंपिक संघ के अध्यक्ष Abdul Bariki Siddiqui, boxing association of Bihar के मुख्य संरक्षक तारकिशोर प्रसाद, कला संस्कृति एवं युवा विभाग की प्रधान सचिव हरजोत कौर बम्हरा, Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन संकरन समेत कई लोगों के द्वारा बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई हैं। टनल से निकले मजदूरों को अपने खर्च पर Bihar लाएगी नीतीश सरकार। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में टनल से सुरक्षित निकले मजदूरों में से वो मजदूर जिनका संबंध Bihar से है, उन मजदूरों को Bihar सरकार के द्वारा एक फैसला लिया गया है। दरअसल Bihar के इन पांच मजदूरों को नीतीश सरकार अपने खर्च से Bihar लेकर आएगी। इसको लेकर Bihar सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा एक अधिकारी को उत्तराखंड भेजा जा चुका है। वहीं विभाग के अनुसार टनल से सुरक्षित निकाले गए Bihar के पांच श्रमिकों को Bihar लाने के लिए दिल्ली से एलईओ को भेजा गया है। इन सब के अलावा इन मजदूरों के द्वारा टनल में बहुत कुछ सहा गया है। ऐसे में इन मजदूरों को नियम के अनुसार पुरस्कृत कर सम्मान भी किया जाएगा। बता दें कि मजदूरों के परिजनों के द्वारा राज्य सरकार पर आरोप लगाया गया है कि टनल में फंसे रहने के दौरान प्रशासन की ओर से कोई खोज खबर नहीं ली गई। हालांकि मंत्री श्रवण कुमार के द्वारा इन आरोपों को खारिज करते हुए कहा गया है कि टनल हादसे के बाद नीतीश सरकार इस पर नजर बनाए हुए थी और अधिकारी लगातार वहां संपर्क कर रहे थे।
सीएम नीतीश की अचानक से बिगड़ी तबीयत। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar की अचानक से तबीयत बिगड़ गई है, जिस वजह से वह अब घर से बाहर नहीं निकलेंगे। यही कारण है कि आज उनका राजगीर दौरा भी रद्द हो गया। बता दें कि सीएम नीतीश को अब घर के अंदर ही डॉक्टरों की निगरानी में रखा जाएगा। मीडिया में चल रही खबरों और मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री Nitish kumar को सीजनल फ्लू हुआ है, जिससे कि वह काफी परेशान है। सीएम को फीवर के साथ साथ सर्दी खांसी भी है और फिलहाल वे डॉक्टरों की सलाह पर दवा ले रहे। ऐसे में सीएम नीतीश किसी भी तरह के कार्यक्रम या मीटिंग में शामिल नहीं हो रहे हैं। हालांकि अपने आवास पर यानी कि मुख्यमंत्री आवास पर वह कुछ जरूरी फाइलों का निपटारा जरूर कर रहे हैं। आसनसोल आनंद विहार के बीच special train का परिचालन। मुख्य जनसंपर्क अधिकारी Virendra Kumar के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि रेलवे की ओर से यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए कुछ special ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है। बता दें कि जिन special ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा है उनमें गाड़ी संख्या शून्य तीन पाँच सात पाँच आसनसोल आनंद विहार special train का नाम शामिल है। वहीं इसके अलावा गाड़ी संख्या शून्य तीन पाँच सात छह Anand Vihar Asansol special train, गाड़ी संख्या शून्य तीन चार तीन पाँच Malda town Anand Vihar special train और गाड़ी संख्या शून्य तीन चार दो छह Anand Vihar Malda town special train के नाम शामिल हैं। बता दें कि इन ट्रेनों के परिचालन के एक एक फेरे की वृद्धि कर दी गई है। शिक्षक संघ का 3 दिसंबर को होगी सीक्रेट मीटिंग। Bihar के तमाम शिक्षक संघ की ओर से 3 दिसंबर 2023 को एक सीक्रेट मीटिंग रखी गई है, जिसमें दो दर्जन से अधिक शिक्षक संघ शामिल होंगे। बता दें कि शिक्षक नेता केशव कुमार के द्वारा कहा गया कि शिक्षक होने के नाते वह लोकतांत्रिक मूल्यों का पालन करते हैं और लोकतंत्र उन्हें संघ बनाने की शक्ति प्रदान करता है। उन्होंने कहा कि शिक्षा विभाग या माने या न माने, लेकिन पिछले कुछ समय में उनके द्वारा शिक्षकों के विरुद्ध जो फैसले लिए गए हैं उसको लेकर तीन दिसंबर को यह सीक्रेट मीटिंग बुलाई गई है, जिसमें आगे की रणनीति के बारे में चर्चा की जाएगी। हालांकि अभी यह मीटिंग कहां होगी उसको लेकर कोई जगह तय नहीं की गई है। उन्होंने कहा कि हमारे द्वारा विभाग की ओर से जो तालिका निकाली गई है उसमें बदलाव करने की भी मांग की जा रही। पूर्व विधायक शिवपूजन सिंह के निधन पर सीएम ने व्यक्त की गहरी शोक संवेदना। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा दिनारा के पूर्व विधायक शिवपूजन सिंह के निधन पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त की गई है। बता दें कि मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा अपने शोक संदेश में कहा गया है कि शिवपूजन सिंह कुशल राजनेता एवं समाज सेवी थे। उन्होंने कहा कि उनके निधन से राजनीतिक एवं सामाजिक क्षेत्र में अपूरणीय क्षति हुई है। मुख्यमंत्री के द्वारा दिवंगत आत्मा की चीर शांति तथा उनके परिजनों को दुख की इस घड़ी में धैर्य धारण करने की शक्ति प्रदान करने की ईश्वर से प्रार्थना की है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि दिनारा के पूर्व विधायक शिवपूजन सिंह जी का निधन दुखद, उनके निधन से राजनीतिक एवं सामाजिक क्षेत्र में अपूरणीय क्षति हुई है। दिवंगत आत्मा की चीर शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना है। लखीसराय में शराब के साथ तस्कर गिरफ्तार। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी इससे जुड़े खबरें सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई जरूरी कदम उठाए जाते हैं। बता दें कि ताजा मामला Bihar के लखीसराय के गढ़ी विशनपुर गांव के पास का है, जहां नगर थाना की पुलिस के द्वारा मिले गुप्त सूचना के आधार पर लखीसराय थाना अध्यक्ष राजीव कुमार के नेतृत्व में कार्रवाई करते हुए गढ़ी चौक के पास से 48 बोतल विदेशी शराब के साथ एक तस्कर को गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि गिरफ्तार तस्कर की पहचान रमन कुमार के रूप में की गई है। फिलहाल गिरफ्तार युवक से पूछताछ कर जेल भेज दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार वह उत्तर प्रदेश से शराब लेकर Bihar में शराब की होम डिलीवरी करता था। छुट्टी कैलेंडर का विरोध करने वाले शिक्षकों पर शुरू हुई कार्रवाई। शिक्षा विभाग के द्वारा वर्ष 2024 में स्कूलों में होने वाली छुट्टियों को लेकर जारी किए गए कैलेंडर के विरोध में जिन भी शिक्षकों के द्वारा टिप्पणी की गई थी और जिन भी शिक्षकों के द्वारा इस कैलेंडर के खिलाफ मीडिया में बयानबाजी की गई थी, उन सभी शिक्षकों को विभाग की ओर से नोटिस भेजना शुरू कर दिया गया है और अब तक राज्य के सौ से अधिक शिक्षकों को नोटिस भेज दिया गया है। बता दें कि विभाग की ओर से इन शिक्षकों को नोटिस भेजकर चौबीस घंटे के अंदर जवाब मांगा गया है। निर्धारित समय में जवाब न मिलने पर शिक्षकों के खिलाफ अनुशासनिक कार्रवाई की जाएगी। भेजे गए नोटिस में विभाग की ओर से स्पष्ट कहा गया है कि अवकाश तालिका शैक्षणिक वर्ष 2024 में किसी प्रकार की समस्या होने पर संबंधित प्रखंड के प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी या जिला शिक्षा स्तर के पदाधिकारी समक्ष अपनी बातों को रखे बगैर उक्त आदेश के विरुद्ध 28 नवंबर 2023 को व्हाट्सएप ग्रुप में संदेश डालकर प्रसारित किए जाने से आपकी कई मनसाएं प्रदर्शित होती है। छुट्टियों में कटौती पर फिर हमलावर हुए सम्राट चौधरी। बीते दिन Bihar बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी नासरीगंज के मिथिला कॉलोनी में आयोजित दो दिवसीय विस्तारक प्रशिक्षण वर्ग का उद्घाटन करने पहुंचे, जहां उन्होंने कहा कि पार्टी कार्यकर्ता क्षेत्र में जाए तो लोगों को बताए कि भाजपा शासन में कितने कार्य किए, कांग्रेस के द्वारा दोहरी नीति कायम किया है। हमने वादा किया था कि देश में दो निशान दो विधान नहीं चलेगा, भाजपा में सभी काठी संगठन के सहमति से होती है। उन्होंने कहा कि भाजपा की सरकार के द्वारा चंद वर्षों में ही जो किया गया उसे लोगों तक पहुंचाएं। नरेंद्र मोदी की सरकार के द्वारा 13 करोड़ लोगों को शौचालय, 26 करोड़ लोगों को उज्ज्वला योजना का लाभ, 80 करोड़ लोगों को सीधा राशन देने का काम किया गया है। Bihar के मुख्यमंत्री तुष्टीकरण की राजनीति कर रहे हैं। सरकार को घोषित छुट्टी के निर्णय को वापस लेना होगा, अन्यथा आंदोलन होगा। Lalu Yadav ने इंडिया गठबंधन की जीत को लेकर किया दावा। एक बार फिर से राजद सुप्रीमो और Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Lalu Yadav के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि मोदी का खेल अब खत्म हो चुका है। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन की जीत होगी और सभी राज्यों में हमारी जीत पक्की है। उन्होंने कहा कि सभी प्रदेशों से अच्छी रिपोर्ट सामने आ रही है, ऐसे में अब मोदी का खेल खत्म हो गया है। इसके साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री Nitish kumar की तारीफ करते हुए मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए कहा कि भाजपा फालतू बातें करती है, Nitish kumar का कोई मुकाबला नहीं है। 10 दिसंबर को अमित शाह की पटना में अहम बैठक, चार राज्यों के सीएम हो सकते हैं शामिल। आगामी 10 दिसंबर को Bihar की राजधानी पटना में केंद्र सरकार के निर्देश पर पूर्व क्षेत्रीय परिषद की 26वीं बैठक आयोजित होने वाली है, जो कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में होगी। बता दें कि इस बैठक में Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक शामिल हो सकते हैं। मालूम हो कि इस बैठक में पूर्वी राज्यों के विकास पर मंथन किया जाएगा।
Bihar में यह बैठक इससे पहले चार बार उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ पचासी और 2015 में आयोजित की जा चुकी है। इस बैठक को लेकर गृह विभाग के अपर सचिव अनिमेश पांडे के द्वारा विभिन्न विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव को बैठक के ड्राफ्ट एजेंडा पर सामग्री तैयार करने का निर्देश दे दिया गया है और साथ ही इसकी सॉफ्ट और हार्ड कॉपी विभाग को उपलब्ध कराने को कहा है। के के पाठक ने एमएलसी के वेतन पर लगाई रोक, सीएम नीतीश के खिलाफ धरने का ऐलान। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा सत्तारूढ़ दल के एक एमएलसी संजय सिंह के पेंशन और यूनिवर्सिटी शिक्षक संघ फुटाप के कार्यकारी अध्यक्ष बहादुर सिन्हा के पेंशन और वेतन पर अपने एक आदेश से रोक लगा दी गई है। ऐसे में अब एमएलसी संजय सिंह के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के खिलाफ उनके आवास के बाहर धरना देने का ऐलान किया गया है। मालूम हो कि संजय सिंह यूनिवर्सिटी शिक्षक संघ फुटाप के ही महासचिव है और साथ ही वामदल सीपीआई से भी जुड़े हुए हैं। बता दें कि संजय सिंह तिरहुत शिक्षक सीट से एमएलसी हैं और साथ ही यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर भी हैं। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार बीते दिनों विभाग की ओर से नियमों को लेकर गाइडलाइन जारी किए गए थे। ऐसे में यूनिवर्सिटी शिक्षक संघ के द्वारा इसका विरोध किया गया, जिस वजह से संघ के पदाधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। वर्ल्ड कप 2023 फाइनल में नहीं खिलाए जाने पर रविचंद्रन अश्विन का खुलासा। भारतीय टीम के अनुभवी ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन के द्वारा पूर्व भारतीय क्रिकेटर एस बद्रीनाथ के यूट्यूब चैनल पर बातचीत करते हुए यह खुलासा किया गया कि उन्हें वर्ल्ड कप 2023 में क्यों नहीं खिलाया गया। उन्होंने कहा कि जहां तक मेरी बात है तो मैं फाइनल खेलने वाला था, टीम संयोजन और बाकी बातें दूसरी हैं। पहली बात हमदर्दी के बारे में है जिस पर मैं काफी जोर देता हूं। आप किसी और के जूते में पैर डालकर उसके नजरिए से चीजों को देखिए। अगर मैं रोहित की जगह होता तो टीम संयोजन बदलने के बारे में करीब सौ बार सोचता। टीम इतना अच्छा प्रदर्शन कर रही थी, ऐसे में मैं क्यों एक तेज गेंदबाज को आराम देकर तीन स्पिनर्स को खिलाता। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना के अंतर्गत कितने रुपए का अनुदान दिया जाता है? Option A पांच लाख, ऑप्शन बी एक लाख, ऑप्शन सी तीन लाख, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पांच लाख। अगला सवाल, Bihar में पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की पहली बैठक कब हुई थी? Option A 1950, option B 1960, option C उन्नीस सौ अंठावन, ऑप्शन डी उन्नीस सौ तिरसठ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ अंठावन। अगला सवाल, Bihar की राजधानी पटना में शिक्षक संघ की सीक्रेट मीटिंग कितने तारीख को होने वाली है? ऑप्शन ए एक दिसंबर, ऑप्शन बी तीन दिसंबर, ऑप्शन सी छह दिसंबर, ऑप्शन डी सात दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तीन दिसंबर। अगला सवाल, नरेंद्र मोदी की सरकार के द्वारा कितने करोड़ लोगों को उज्ज्वला योजना का लाभ दिया गया है? ऑप्शन ए तेरह करोड़, ऑप्शन बी छब्बीस करोड़, ऑप्शन सी अस्सी करोड़, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 26 करोड़। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, नुनू गोलू कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, अनवर करीम खान, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद अफजल मंसूरी, कुमार सौरभ, मधुसूदन शर्मा, मोटू रंगीला। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप Bihar और केंद्र सरकार की कौन-कौन सी योजनाओं का लाभ ले रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।